जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर मन्नू भंडारी जी से संबंधित। वीडियो पूरा अवश्य देखना है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण आपका यहाँ पर जो है इनसे संबंधित क्वेश्चन है मन्नू भंडारी जी से। तो सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। और सेल्फ study क्लासेस ऐप डाउनलोड कीजिए, जहां पर आपके लिए हिंदी साहित्य का संपूर्ण कोर्स, हिंदी साहित्य की टेस्ट सीरीज आपके लिए यहां पर बहुत ही कम दामों में उपलब्ध है। तो प्ले स्टोर पर जाइए, self study classes app download कीजिए और अपनी तैयारी में लग जाइए। मन्नू भंडारी जी से संबंधित फर्स्ट क्वेश्चन यही पूछा जाता है कि इनका जन्म कब हुआ था। मन्नू भंडारी का जन्म कब हुआ, तो क्वेश्चन नंबर आपका एक है और आपका सही आंसर क्या होगा? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है कि इनका जन्म हुआ था कब, तो आपका सही आंसर है विकल्प नंबर आपका सी राइट आंसर है 1931 ईस्वी में मन्नू भंडारी जी का जन्म हुआ था। मन्नू भंडारी का वास्तविक नाम था, तो इनका वास्तविक नाम आपसे पूछा गया है, क्या नाम था? मन्नू भंडारी का वास्तविक नाम था, तो आपका बिल्कुल सही राइट आंसर होगा महेंद्र कुमारी। महेंद्र कुमारी इनका वास्तविक नाम था, बिल्कुल सही। मन्नू भंडारी ने अपने पति राजेंद्र यादव के साथ मिलकर कौन सा उपन्यास लिखा था? ये कई बार पूछा गया है, सहयोगी उपन्यास है माना जाता है, तो वह कौन सा उपन्यास है जो मन्नू भंडारी ने अपने पति राजेंद्र यादव के साथ जो मिलकर उपन्यास लिखा था, वह एक इंच मुस्कान। आपसे पूछा जाता है कि इनमें से बताइए कौन सा सहयोगी उपन्यास है, तो ये उपन्यास एक इंच मुस्कान ये सहयोगी उपन्यास माना जाता है जो मन्नू भंडारी और राजेंद्र यादव दोनों ने साथ मिलकर लिखा था। क्वेश्चन नंबर चार पूछा है, तलाक ले रहे दंपति की त्रासदी में पुत्र को केंद्र में रखकर लिखा गया उपन्यास कौन सा माना जाता है? एक इंच मुस्कान, आपका बंटी, महाभोज, यही सच है। क्वेश्चन नंबर चार का सही आंसर बताना है और चार का राइट आंसर है आपका बंटी, विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सी राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर पाँच पूछा है, नौकरशाही की भ्रष्टाचार से पीड़ित आदमी की व्यथा का उपन्यास कौन सा है? नौकरशाही की भ्रष्टाचार से पीड़ित आदमी की व्यथा का उपन्यास है तो कौन सा है? एक इंच मुस्कान, आपका बंटी, महाभोज या यही सच है। तो आपका सही आंसर यहाँ पर होगा महाभोज, जो विकल्प नंबर बी है वह आपका सही आंसर है। मन्नू भंडारी का कहानी संग्रह कौन सा है? यहाँ पर क्वेश्चन नंबर छः में बताना है। त्रिशंकु, महाभोज, एक कहानी यह भी, तीसरा आदमी। तो क्वेश्चन नंबर छः है और छः का राइट आंसर है त्रिशंकु, विकल्प नंबर आपका एक यहाँ पर सही आंसर है, त्रिशंकु राइट आंसर है, बिल्कुल सही। मन्नू भंडारी की आत्मकथा है बिना दीवारों का घर, एक कहानी यह भी, यही सच है, मैं हार गई। देखिए मन्नू भंडारी की आत्मकथा आपको बताना है तो आपका सही आंसर होगा एक कहानी यह भी, ये इनकी आत्मकथा मानी जाती है मन्नू भंडारी जी की। क्वेश्चन नंबर आठ पूछा है, मन्नू भंडारी की रचना एक प्लेट सैलाब की विधा माना, ये किस विधा की रचना है ये आपको बताना है, बताइए।
क्वेश्चन नंबर आपका आठ है और आठ का सही आंसर है एक प्लेट सैलाब। ये किस विधा की रचना है? तो कहानी आपका विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर होगा। मन्नू भंडारी का नाटक है कौन सा है? ये आपके चार विकल्प यहाँ पर दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर नौ का राइट आंसर बताना है, तो ये रहे आपके चार विकल्प। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है बिना दीवारों का घर, यानी कि विकल्प नंबर एक सही आंसर होगा। मन्नू भंडारी को व्यास सम्मान कब दिया गया? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मन्नू भंडारी जी के लिए। व्यास सम्मान कब दिया गया? 2006 में, 2007 में, 2008 में, 2009 में। तो आपका सही आंसर है 2008 में इनको जो है व्यास सम्मान मिला था। तो विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सी राइट आंसर होगा। मन्नू भंडारी की किस रचना के लिए व्यास सम्मान दिया गया था? बिना दीवारों का घर, आपका बंटी, एक कहानी यह भी या महाभोज, ये इनकी आत्मकथा मानी जाती है, एक कहानी यह भी, और इसी के लिए इनको इसी रचना के लिए व्यास सम्मान दिया गया था। तो विकल्प नंबर आपका एक जो सी है वह आपका राइट आंसर होगा। मन्नू भंडारी का जन्म कहाँ पर हुआ था ये आपको बताना है। तो क्वेश्चन नंबर बारह है जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे पूछा गया है और बिल्कुल सही राइट आंसर है आपका यहाँ पर भानपुरा मंदसौर मध्य प्रदेश, यानी कि एमपी में इनका जो है जन्म हुआ था मन्नू भंडारी जी का। तो विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर होगा। इनमें से कौन सा मन्नू भंडारी का उपन्यास नहीं है? देखिए आपसे नहीं पूछा है। एक इंच मुस्कान, आपका बंटी, महाभोज या फिर सारा आकाश। ये आपके चार विकल्प दिए गए हैं। क्या होगा सही आंसर? चार विकल्प हैं, बताइए क्या है इसका सही आंसर। तो बिल्कुल सही राइट आंसर है सारा आकाश, ये इनका उपन्यास नहीं है। तो विकल्प नंबर आपका सी राइट आंसर होगा। इनमें से कौन सी कहानी मन्नू भंडारी की नहीं है, बताइए क्या होगा यहाँ पर सही आंसर। दो दुखों का एक सुख, तीन निगाहों की एक तस्वीर, यही सच है यत्र शंकु। तो आपका सही आंसर है दो दुखों का एक सुख, यानी कि विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर है। ये मन्नू भंडारी की कहानी नहीं है, विकल्प नंबर एक सही आंसर होगा। मन्नू भंडारी का प्रथम कहानी संग्रह माना जाता है यही सच है या फिर मैं हार गई, त्रिशंकु या एक प्लेट सैलाब। तो आपका सही आंसर है, इनका कहानी संग्रह आपसे पूछा गया है तो सही आंसर है मैं हार गई। उन्नीस सौ सत्तावन में इसका प्रकाशन हुआ था मैं हार गई। तो विकल्प नंबर आपका बी राइट आंसर होगा। मैं हार गई कहानी संग्रह का प्रकाशन वर्ष कब हुआ था? देखिए वही क्वेश्चन आपसे पूछा गया है जो अभी हमने आपके लिए बताया है, और आपका सही आंसर है यहाँ पर विकल्प नंबर बी राइट आंसर होगा उन्नीस सौ सत्तावन आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही उन्नीस सौ सत्तावन राइट आंसर है।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, यही सच है कहानी संग्रह का प्रकाशन वर्ष क्या माना जाता है? क्वेश्चन नंबर सत्रह में आपको बताना है, यही सच है कहानी का प्रकाशन वर्ष आपको बताना है। तो बिल्कुल सही राइट आंसर है उन्नीस सौ छियासठ आपका सही आंसर है, उन्नीस सौ छियासठ आपका सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर अठारह है, एक कहानी यह भी का प्रकाशन वर्ष बताइए। क्वेश्चन नंबर अठारह का आंसर बताना है, एक कहानी यह भी का प्रकाशन वर्ष क्या माना जाता है? दो हज़ार सात, दो हज़ार आठ, दो हज़ार दस, दो हज़ार ग्यारह। तो आपका सही आंसर है यहाँ पर विकल्प नंबर एक 2007 आपका सही आंसर है, एक कहानी ए भी, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मन्नू भंडारी को सलाह का सम्मान कब दिया गया था? ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। इनको सलाह का सम्मान भी दिया गया था मन्नू भंडारी जी के लिए, और कब दिया गया था? तो आपका सही आंसर है इनके लिए सलाह का सम्मान मिला था कब? तो आपका राइट आंसर है दो हज़ार छह सात ईस्वी में, यानी कि विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर होगा। मन्नू भंडारी ने किस उपन्यास का नाट्य रूपांतरण किया था? वह उपन्यास कौन सा है? मन्नू भंडारी ने किस उपन्यास का नाट्य रूपांतरण किया था? तो आपका सही आंसर है महाभोज, यानी कि विकल्प नंबर आपका बी यहाँ पर सही आंसर होगा, बिल्कुल सही, बी आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन आपका यहाँ पर इक्कीसवां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा है, इनमें से कौन सी कहानी मन्नू भंडारी की नहीं है? तीसरा आदमी, कजाकी, ईसा के घर इंसान या नशा। तो आपके लिए कहानी बताना है कौन सी नहीं है, तो नहीं में कजाकी आपका विकल्प नंबर सी राइट आंसर होगा। आपका बंटी उपन्यास का प्रकाशन वर्ष बताइए, क्वेश्चन नंबर बाईस में आपका सही आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर बाईस है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है, आपका बंटी उपन्यास का प्रकाशन आपसे पूछा है, बिल्कुल सही उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी आपका राइट आंसर है, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। और अगला क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पर मन्नू भंडारी के किस उपन्यास पर धारावाहिक भी बनी है, बना है, धारावाहिक भी बना है मन्नू भंडारी के किस उपन्यास पर धारावाहिक भी बना है? एक इंच मुस्कान, महाभोज, कोई नहीं, आपका बंटी। राइट आंसर है आपका बंटी, आपका बिल्कुल सही राइट आंसर होगा। उन्नीस सौ इकहत्तर में ये जो है ये प्रकाशन हुआ था आपका बंटी उपन्यास का। यह उपन्यास जो है विवाह विच्छेद की त्रासदी में एक बच्चे को केंद्र में रखकर लिखा गया उपन्यास माना जाता है आपका बंटी। त्रिशंकु कहानी संग्रह का प्रकाशन आपके लिए बताना है क्वेश्चन नंबर चौबीस में। त्रिशंकु कहानी संग्रह का प्रकाशन वर्ष क्या माना जाता है? क्वेश्चन नंबर चौबीस है और चौबीस का सही आंसर है बिल्कुल सही उन्नीस सौ अठहत्तर आपका सही आंसर होगा। एक प्लेट सैलाब में हार गई, तीन निगाहों की एक तस्वीर, यही सच है, त्रिशंकु आंखों देखा झूठ, ये इनकी कहानी मानी जाती है, बिल्कुल सही विकल्प नंबर आपका यहाँ पर बी राइट आंसर होगा। तो इस प्रकार अपन ने यहाँ पर देखे ये जो मन्नू भंडारी जी हैं उनसे संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर कि इनका जन्म हुआ था तीन अप्रैल उन्नीस सौ इकतीस में, कहाँ पर? भानपुर, मंदसौर, मध्य प्रदेश में इनका जन्म हुआ था। तो इस प्रकार अपन ने महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर देखे मन्नू भंडारी जी से संबंधित। कैसा लगा ये वीडियो कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसी तरह की बहुत सारी वीडियो आपके लिए मिलने वाली हैं। और आपको क्या है, सेल्फ study क्लासेस ऐप भी डाउनलोड करना है, और जहाँ पर आपके लिए hindisahitya का संपूर्ण कोर्स उपलब्ध बहुत ही कम दाम में। प्ले स्टोर पर जाइए, self study classes app download कीजिए। सरसा पब्लिकेशन का हिमालय वस्तुनिष्ठ प्रश्न की ये बुक है, तो आप इसको भी खरीद सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।